Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं निधि और आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी वन प्रोडक्ट Review. और ये है product is a hair spray, it's from Nova Gold. और ये कोई न्यू ब्रांड नहीं है, सब लोग इसके बारे में जानते हैं। I just wanted to give a review on hair sprays. मैं ये सोचती हूँ कि अराउंड 80% लोग Hair स्प्रेज नहीं यूज़ करते। दिमाग में बहुत सारे मिथ्स होते हैं कि Hair स्प्रे यूज़ नहीं करना चाहिए, हेयर्स डैमेज हो जाते हैं वगैरह वगैरह। बहुत सारे मिसकंसेप्शंस होती है Hair स्प्रे को लेके, तो आज मैं वो आपके साथ क्लियर करूँगी। और देखिए, सबसे पहले मैं इस Hair स्प्रे का Review करूँगी। सबसे पहले बात आती है कि Hair स्प्रे होता क्यों है, क्या Hair स्प्रे होता क्या है। Hair spray is a like a hair styling cosmetic product और हम Hair स्प्रे यूज़ करते हैं to protect our hairs from humidity, wind और एंड ऑफ कोर्स कि कोई भी अगर हम Hair स्टाइल बनाते हैं तो उसको वो सेट रहे, उसके लिए हम Hair स्प्रे यूज़ करते हैं। सीधी सी लैंग्वेज में अगर मैं बात करूँ तो। और सेकेंडली बात यह आती है कि हमें Hair स्प्रे कैसे अप्लाई करना चाहिए और कब अप्लाई करें। कुछ लोगों के दिमाग में होता है कि गीले बालों में करें, सूखे बालों में करें, कैसे करें। तो Hair स्प्रे में कोई ऐसा कुछ नहीं है, आप कैसे भी अप्लाई कर सकते हो, चाहे आपके वेट हेयर्स हैं चाहे आपके ड्राई हेयर्स हैं, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और it can be applied, it can be used by both men and womens, तो ये भी कोई झंझट नहीं है, ये दोनों के लिए है। और थर्डली ये बात आती है, देखो हेयर स्प्रेज आपको परचेज़ करनी चाहिए अपने Purpose के हिसाब से। Purpose का मतलब ये होता है कि सपोज़ आप डेली लाइफ में यूज़ कर रहे हो ऑल्टरनेट डेज़ में, और अगर आपको अपने हेयर्स जैसे नेचुरल दिखने हैं, नेचुरल चाहिए कि नेचुरल लगे और थोड़े बाउंसी चाहिए, तो आप Hair स्प्रे परचेज़ करिए। जिनकी जो लाइट होल्ड हेयर स्प्रेज होते हैं ना, उसमें मेंशन होता है जब भी आप Hair स्प्रे परचेज़ करोगे कि उसमें स्ट्रॉन्ग होल्ड है या लाइट है या नॉर्मल है, मीडियम है, तो उस हिसाब से आप अपने Hair स्प्रे परचेज़ करिए। अगर आपको चाहिए कि बहुत बाउंसी और नेचुरल दिखे तो आप लाइट होल्ड वाले Hair स्प्रे यूज़ करिए। और अगर सपोज़ आप कहीं फंक्शंस वगैरह में जा रहे हो और खूब सारे पैसे खर्च कर रहे हैं और बहुत टाइम लगाया है आपने अपने Hair स्टाइल बनाने में, तो आप यूज़ करिए hair spray with a stronger hold. उससे होगा क्या, स्ट्रॉन्गर होल्ड से अगर आप अपने जैसे हेयर स्प्रे स्प्रे करोगे तो वो काफ़ी लंबे समय तक आपके हेयर्स वैसे के वैसे ही रहेंगे। तो इसलिए ये Purpose आपको जानना ज़रूरी है कि आप Hair स्प्रे किस लिए ख़रीद रहे हो, ठीक है, क्योंकि आपने इतना पैसा खर्च किया है, हेयर पार्लर्स गए हो, स्टाइल बनवाया, Hair स्टाइल बनवाया है, तो उसके लिए आपको Hairspray लेना होगा विद अ स्ट्रॉन्गर होल्ड। तो उससे आपके बाल काफ़ी 7 to 8 hours तक ऐसे के ऐसे ही रहेंगे, ठीक है। तो मैंने आपको क्लियर कर दिया कि Hairspray होता क्या है, उसको कैसे यूज़ करना चाहिए, कौन यूज़ कर सकते हैं और उसका Purpose क्या है। अब बात आती है कि Hairspray करते क्या है। देखो, सबसे पहले बात आती है it gives you a finishing hold. Finishing hold का मतलब ये होता है कि वो इतनी अच्छी होल्ड देते हैं Hairspray, तभी Hairspray को हम जेल, क्रीम्स और भी अलग जो Hair स्टाइलिंग कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स हैं उससे हम सबसे ज़्यादा लोग Hairspray प्रेफर करते हैं क्योंकि उससे बहुत अच्छी होल्ड आती है और it also gives a natural shine to your hair, तो इसलिए Hairspray प्रेफर करते हैं। और सेकेंडली फॉर वॉल्यूम के लिए, फॉर गर्ल्स के लिए, स्टाइलिंग के लिए अलग अलग तरह से Hairspray यूज़ होते हैं। मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो लेके आऊँगी कि आप Hairspray को और कितनी तरह से यूज़ कर सकते हो, बट फ़िलहाल के लिए मैं कर रही हूँ इस प्रोडक्ट का Review. और देखो, ये है फ्रॉम Nova गोल्ड। देखो आप अच्छे से देखो, Nova गोल्ड ब्रांड है, Nova सब लोग जानते हैं इसके बारे में और बड़े आराम से आपको मार्केट में किसी भी शॉप पे मिल जाएगा। मैं भी मार्केट से ख़रीद के लाई थी, मैंने ऑनलाइन परचेज़ नहीं किया था। देखो, ये जो मेरा है 200 ml का है। 200 ml का अराउंड 189 200 के आसपास का पड़ेगा आपको, और जो 400 ml का है वो 250 300 के आसपास का। मैंने ये वाला इसलिए परचेज़ किया था क्योंकि मैं उस वक्त बिगनर थी और मुझे ज़्यादा Hair स्प्रेज के बारे में पता नहीं था और जस्ट एक फंक्शन में जाना था तो मैंने परचेज़ किया था। और लेकिन ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है, मैंने इसको बहुत यूज़ किया है। और देखो, सबसे पहले तो इसकी पैकेजिंग की बात करूँ, बिल्कुल नॉर्मल पैकेजिंग है जो हर Hairspray की पैकेजिंग गोल्डन और ब्लैक में होती है। और इसमें लिखा है सुपर फर्म होल्ड, इसमें स्ट्रॉन्ग होल्ड, लाइट होल्ड भी आता है। मेरा जो है वो सुपर फर्म होल्ड है, लॉन्ग लास्टिंग नेचुरल शाइन। और इसमें नीचे इसकी एक्सपायरी दी हुई है यहाँ पे कि आपको किस तरीके से यूज़ करना है और कितने कितने तरह के स्प्रेज हैं, होल्ड्स हैं, वो इसमें पूरा अच्छे से बताया हुआ है। 200 ml की बॉटल है। और देखो, अगर मैं इसको ओपन करके आपको दिखाऊं तो इस तरीके से इसका नोज़ल है, ये बिल्कुल मिस्ट की तरह आता है और काफ़ी अच्छी है। मैंने इसको बहुत यूज़ किया है और ये आराम से आपका अराउंड 5 to 6 hours आपके हेयर्स कहीं नहीं जाएंगे। हाँ, बट ये है देखो एक इसमें मुझे ये लगा एक कौन सा आप कह लो या कुछ भी कह लो, ये बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ होता है, मतलब कि आपको काफ़ी ज़्यादा बार स्प्रे करना पड़ेगा तब आपके बाल सेट रहेंगे। और सेट मतलब ये है, सेटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो ये बेस्ट है। सेटिंग अच्छे से आपके 5 to 6 hairs कहीं नहीं जाएंगे, लेकिन थोड़ा ज़्यादा स्प्रे करना पड़ेगा। बाकी सब कुछ बहुत अच्छा है। इसका जो स्प्रे है इसमें कोई कलर नहीं है, ट्रांसपेरेंट कलर में है। स्मेल बिल्कुल माइल्ड स्मेल है, कोई ऐसी ज़्यादा Fragrance या कुछ नहीं है, बहुत माइल्ड स्मेल है, ट्रांसपेरेंट है और अच्छी सेटिंग है। और क्या चाहिए देखो Hairspray में, और काफ़ी अफोर्डेबल है, अराउंड 200 के आसपास। देखो जैसे मैंने आपको बताया पड़ गया, बजट फ्रेंडली है, अच्छा Hairspray है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, बट मैं ये कहूँगी ज़रूर कि आपको Hairspray रेगुलर यूज़ नहीं करने चाहिए, it damages your hair. और काफ़ी ज़्यादा पास से मत करिए। मैं एक वीडियो लेके आऊँगी आगे, मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि Hairspray कैसे यूज़ करना चाहिए, कि मतलब एक किस डायरेक्शन में किस तरह से, और बिल्कुल अपने स्कैल्प के पास हेयर स्प्रेज नहीं यूज़ करने चाहिए, थोड़ा सा डिस्टेंस रख के Hairspray यूज़ करने चाहिए, तो इससे आपके स्कैल्प भी हेल्दी रहेंगे और आपके हेयर्स भी हेल्दी रहेंगे। ठीक है, so that's all for today. I hope you like my video. If you like my video then please do like and subscribe to my channel. Thank you so much. Bye bye.